इस वीडियो में आपको आफ्टरफेक्स की साथ ऐसी स्क्रिप्ट्स के बारे मताने वाला हूं जो अगर पेड़ भी होती तभी मैं उन्हें आखे बंद करके खरील देता क्योंकि ये स्क्रिप्ट्स मेरे वर्फ्लो के कॉंपलेक्स एरिये को इसली सॉल्ब करके मेरा काफी जादा टाइम बचाती है तो इस लिस्ट में सबसे पहला है एई जूस जिफ अब आफ्टरफेक्स के रेंडरिंग ओप्शन में हमारे पास जिफ एक्सपोर्ट करने का कोई ओप्शन नहीं है तो अगर क्लाइंट को फाइल जिफ फॉर्मट में चाहिए तो हमें आफ्टरफेक्स में जेपेक्स सीक्वेंज में टाइमलन को एक्सपोर्ट करना पड़ता है और फिर फोटोशॉप में ले जाकर हम इससे जिफ क्रीट करते हैं बट यह स्क्रिप्ट एक क्लिक से ही आफ्टरफेक्स से डिरेक्ट जिफ एक्सपोर्ट कर देता है और अल्सो अलाओस यू तो चेंज यूसफुल सेटिंग फ्रम एर नेक्स्ट है ट्रू कॉंप डॉब्लिकेटर इस स्क्रिप्ट को मैंने अल्मॉस इन सारे प्रोजेक्ट में यूज़ किया होगा यह स्क्रिप्ट हमारी कॉम्पोजिशन को सिंप्ली डूब्लिकेट करती है बट स्मार्ट तरीके से एक्जाम्पल के साथ समझाता हूँ अब इस 3D map animation में अगर मुझे यह same callout यहां yellow line के ओपर भी लगाना है तो अगर मैं इसको duplicate करूँ by pressing ctrl plus d और इससे यहां place करके इसके अंदर इसका text चेंज करूँ तो यहां इसके text को change करने के लिए एक और composition है लेट्स को inside and rename it to yellow इसका यहां से color भी change करेंगे और यहां इसके size को थोड़ा सा और बढ़ा देंगे तो यह करने से हमारी map composition में यह दोनों ही change हो जाएंगे क्योंकि यह composition हमारी project panel में एक ही है अब इनको अलग-अलग करने के लिए हम अपने callout composition को पहले अपने project panel से duplicate करेंगे और अब इस duplicated com को अपनी yellow वाली composition के साथ replace कर देंगे इसको replace करने के लिए मैं यहां all दबा के इसके उपर drag and drop कर दूँगा और यहां यह replace हो गया अब अगर मैं इसके अंदर जाओं तो यहां हमारी edit text वाली com दोनों में same ही है तो इसको भी अपने project panel से duplicate करेंगे और इसको भी यहां all दबा के replace कर देंगे और अब हम इस callout comp में अपना text change कर सकते हैं I know यह थोड़ा confusing है बट this is how after effects works और in fact हमारी इस composition के अंदर अभी सरफ एक ही subcom थी जिससे हमने फटावट से replace कर दिया अगर यह multiple subcoms होती तो उनको एक ही करके duplicate करके replace करना और भी ज़्यादा confusing और time taking process बन सकता था तो इस hectic process को sort करने के लिए I use truecomp duplicator जो हमारी composition और subcomposition को एक ही click में duplicate करके replace भी कर देता है Let me show you how it works I'll delete my yellow line callout and let's duplicate our blue line and place it over here और हम अपने project panel में सिर्फ अपनी main composition को select करेंगे जिसे हम duplicate करना चाहते हैं यहां मैं suffix के option को uncheck कर दूँगा क्योंकि यह incremental naming काफी है और यहां नीचे मैंने expressions को update करने का option check कर रखा Now let's hit duplicate selected Let's click ok और यहां हम देख सकते हैं कि हमारी edit text com भी duplicate हो रखी है और हमारी नई composition में replace भी हो रखी है Now let's rename our text और हम अपनी map comp में इसे alt दबा के replace कर सकते हैं Next is rd comp setter यह script after effects की native script है जो आपको यहां मिलेगी इस script से हम अपनी composition और sub composition की settings को एक साथ change कर सकते हैं मैं इसे यहां place कर दाता हूँ अब मानलो हम एक project में काम कर रहे हैं जिसका frame rate है 30 fps अब बीच में मुझे एक part पर यह preset गरना है जिसका frame rate है 25 fps और इसकी सारी subcoms भी 25 fps पर ही हैं अब अगर इस comp को मैं अपनी 30 fps की timeline पर रखूँ तो हमारे कुछ frames में दिक्कत आ सकती है तो इसको solve करने के लिए हम अपने preset की main composition को select करेंगे और अपने rd comsetter में अपने frame rate को check करेंगे यहां कोई भी frame rate टाइप कर सकते हैं हमें इसे 30 fps पर बनाना है तो 30 is good और यहां इसको apply करने से पहले make sure कर लेंगे कि यह updated nested com checked है ताकि इसके अंदर की subcoms का भी frame rate 30 fps पर हो जाए लेट्स क्लिक apply और यहां दिख सकते हैं कि हमारी सारी composition के frame rate चेंज हो गया है now imagine changing their frame rate one by one for every composition next is mute by mogra factory यह actually में एक extension है जो आपको extension के column में मिलेगी और इसके अंदर काफी सारे options है जैसे कि यहां अपने layers का anchor point chain कर सकते हैं और इस button से अपनी layer के anchor point से null attach कर सकते हैं इसके नीचे इन button से हम अपने keyframes को manipulate कर सकते हैं और यहां से हम अपनी layers को timeline में minimum और maximum value देके randomly place कर सकते हैं और इस last button से हम अपनी layers को अपनी timeline में evenly distribute कर सकते हैं मैं इसे अपने expression को After Effects के अंदर save करने के लिए use करता हूँ ताकि मुझे अपनी property में बड़े-बड़े expressions add करने के लिए कहीं बाहर ना जाना पड़े इन्हें add करने के लिए हम simply अपनी property select करेंगे और यहां इस पर double click करेंगे अब अगर आप expressions के बारे में और जाना चाहते हो तो मैंने After Effects के सारे important expressions को इस छोटी सी playlist में example के साथ कवर की है तो इस वीडियो के बाद आप description में दियेगे link पे click करके इस playlist को देख सकते हो अब next है animation composer by Mr. Rose यह भी एक extension है जिसे हम अपनी layers में transition और effects add कर सकते हैं with just one click इसके free version में ही इतने सारे presets available हैं जिने use करके आपने workflow की speed और quality को एक साथ increase कर सकते हो I would highly recommend you to install this extension and explore all the presets by yourself दूसरे नमबर पे है doing Angela by Rx Laboratory यह एक industry standard character rigging tool है जिसे हम किसी भी तरह की 2D character को After Effects में animate कर सकते हैं Literally किसी भी तरह का character अब यह script शुरुवात में समझनी थोड़ी मुश्किल है क्योंकि इसमें काफी सारे options हैं जो काफी deep जाते हैं तो इसको explain करने के लिए मैं इसी channel पे आने वाले time में बहुत amazing series लेके आने वाला हूं जिसे देखके आपने 2D characters को After Effects में animate कर पा होगे तो make sure you have subscribed to this channel and have clicked the bell icon to stay notified और अब हमारे पहले number पे है FX console by video co-pilot मेरे साब से ये script After Effects के सारे users को छूटते इंस्टॉल कर लेनी चाहिए इससे basically हम अपनी layers में effect आड़ करते हैं बट इसके लाबा भी एक काफी काम की script है यहां हम किसी भी layer को select करके अपनी custom shortcut की प्रेस करेंगे और यहां हम किसी भी effect को search कर सकते हैं और उस effect को apply करने के लिए हम simply enter press कर देंगे मैंने इस script में custom buttons भी add कर रहे हैं ताकि मैं अपने सबसे ज्यादा user level effects को इन numbers से अपनी layers पे apply कर पा हूँ इस वीडियो से आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा इन सारी scripts को download करने का link में निचे description में add कर दी है और next आप इस channel पर क्या देखना जाते हो वो मुझे आप नीचे comment करके बता सकते हो और ऐसी वीडियो देखने के लिए और मुझे support करने के लिए आप इस वीडियो को like कर सकते हो और इस channel को subscribe and I'll see you in the next one